हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। तो अभी सुबह का टाइम है, सुबह की झाड़ू लगा रही हूँ। अभी जल्दी उठ कर के सारा काम निपटा के आज हम लिपने छापने में फिर से लगेंगे, क्योंकि दिवाली भी पहुँचते जा रहे हैं तो हड़बड़ हड़बड़ सी लग रही है। तो फिर जल्दी जल्दी लिपाई पुताई करके अपना काम निपटाने हैं। तो इसलिए हम यहाँ पर झाड़ू उड़ू करेंगे अभी, फिर खाना पीना जल्दी से बनाएँगे और लग जाएँगे लिपने पर। तो अभी सुबह का टाइम है, थोड़ा धूप भी निकल रहा है इस टाइम में तो सभी कोई बाहर में बैठे हुए हैं। मैं अंदर पर झाड़ू उड़ू लगा रही थी, उसके बाद मैं सभी के लिए चाय पानी बना दूँगी। तो यहाँ पर जितने भी कचड़े हैं सब सब हम बाल्टी में उठा करके फिर फेंक देंगे। तो फ्रेंड्स, आजकल ना सुबह सुबह थोड़ा ठंड भी लगने लगी है तो बच्चे लोग धूप निकलता है ना तो वहाँ पर बैठ जाते हैं और अच्छे से धूप तपाते रहते हैं और उनके साथ में रोहन के पापा भी बैठ जाते हैं। तो सभी कोई बाहर पर बैठे हैं, तब तक मैं झाड़ू उड़ू लगा लेती हूँ। उसके बाद मैं चाय पानी बना देती हूँ सभी के लिए, सबको चाय पी लेते हैं, उसके बाद मैं भी पी लेती हूँ। फिर यहाँ पर बैठ गई हूँ सब्ज़ी बनाने के लिए। तो ये बीम है और आलू, तो आलू और बीम की सब्ज़ी बनेगी। अभी सुबह का टाइम है, पानी वाली सब्ज़ी बनाने हैं, तो यहाँ पर हम सब्ज़ी बना रहे थे। उसके बाद देखिए हम आ गए हैं किचन पर, तो हम प्याज डाल दिए थे। प्याज को अच्छे से भूनने के बाद हम बीम आलू को डाल दिए हैं इसमें, और नमक भी डाल देंगे साथ में, ताकि ये पक जाएगा अच्छी तरह से और जल्दी भी, क्योंकि सब्ज़ी में नमक डाल दो तो जल्दी पक जाता है। उसके बाद हम मसाला ले आए हैं पीस करके, और ये देखिए हम डाल दिए, टमाटर भी डाल दिए थे और हल्दी हम नहीं पीसे थे, तो यहाँ पर हम हल्दी भी डाल दिए थे और इसको हम भूंजने के बाद पानी डाल दिए हैं। तो जितने हमें पानी वाले सब्ज़ी ज़रूरी थी उतने हम बना लिए। उसके बाद देखिए हम खाना निकाल लिए हैं, तो आ जाइए आप लोग भी खाने के लिए। तो जल्दी जल्दी से सभी को खिला देते हैं खाना पीना, उसके बाद हमें काम पर भी लगना है। तो फिर हम सभी को खिला देते हैं खाना बीम आलू की सब्ज़ी के साथ में। तो यहाँ पर फिर से आ गए हैं काम पर, तो मिट्टी और भी फुलवा लिए हैं क्योंकि कम था थोड़ा सा, तो हम बोले रोहन के पापा से कि थोड़ा और फुला दीजिए, तो साइड में देखिए फुला दिए हैं। और ये कल के मिट्टी है तो थोड़े से थे, तो उनको पहले हम ख़त्म कर लेंगे। तो यहाँ पर हम अच्छे से मिला रहे हैं, थोड़ी सी गोबर भी लेकर के आई थी चांदनी, तो उसी को हम मिला करके फिर ले जाएँगे और छबाई करेंगे। ऐसे ज़्यादा गोबर तो नहीं मिला है, बस मिट्टी से ही लिपाई करेंगे। तो यहाँ पर मैं मिट्टी उठा लेती हूँ एक कढ़ाई पर, हम ये लोहे का कढ़ाई पर ही ले जाते हैं छाबने के लिए। तो चलिए रोड के साइड आज हमको छाबना है। और इधर का भी थोड़ा बहुत ज़्यादा, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ख़राब है इधर का भी दीवार, आप लोग देख रहे होंगे पुराने दीवार दिखाई रहे, दिखाई दे रहे हैं। और इधर से ही बैल, बैल बकरियां जाते हैं, बच्चे भी यहीं पर हैं, तो हम ये लोग को डांट भी रहे थे।
कि तुम लोग क्यों आए हो इधर, जाओ घर तरफ़। लेकिन ये लोग सुन नहीं रहे थे, बोल रहे थे कि नहीं यहीं रहेंगे। और रोहन को देखिए कहाँ पर चढ़ गया है, सीढ़ी पर चढ़ गया था। इसको हम बोल रहे थे कि मत चढ़ो बेटा, नीचे उतर जाओ, फिर भी ये है नहीं उतर रहा था। और हम यहाँ पर छबाई कर रहे थे पास में, और रोहिणी रोहन खेल रहे हैं सीढ़ी पर। रोशनी उधर के गई है, मतलब आगे घर के आगे तरफ़। और बहुत ज़्यादा दरारें फट गए हैं दोस्तों, क्योंकि पानी जब आते हैं ना तो इधर ही छींटा पड़ते हैं, तो ये दरारें से पड़ने लगे हैं, पूरे दीवार में पड़ गए हैं। पड़ने क्या लगेंगे, पूरे दीवार में है। तो सभी में अभी छबाई करेंगे। इसको उचारने की कोशिश की लेकिन उतना ज़्यादा नहीं चढ़ रहा था। हम सोचे यहीं पर लिपाई कर देते हैं, तो इसको नहीं उचाड़े और यहीं पर ही हम लिपाई कर दे रहे हैं। तो ये को दो बार अगर लिपाई होगा तो ये बराबर हो ही जाएगा। ऐसे इस तरह से पूरा निकल गया है ना, तो उतना ज़्यादा मेहनत नहीं लग रहा है। अगर गढ़ा डिपा होता है बहुत ज़्यादा ज़्यादा तो ज़्यादा मेहनत लगता है, लेकिन पानी झटास मारा है, इसके कारण सब धोआ करके नीचे गिरा है, तो उसी में हम छाप दे रहे हैं, उतना ज़्यादा मेहनत नहीं लग रहा है। और देखिए ऊपर पर यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा मेहनत है। और ये देखिए साइड में, क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं इसका लिपाई पुताई हुआ, तो यहाँ पर देखिए गिरने के मुसीबत में है, गिरने वाले हैं शायद। तो इसको हम अच्छे से छपाई करेंगे मिट्टी ठूस ठूस करके, तो ये बच जाएगा, गिरेगा नहीं, गिरने नहीं देंगे। तो हम और चांदनी लग गए हैं। देखिए उधर का साइड तो पूरा लिपाई हो गई है, बस इधर का बाकी है, बस यही दीवार बस है। मैं इसी दीवार की बात कर रही थी कि पीछे तरफ़ की दीवार आप लोगों को दिखाएँगे, तो इतना ज़्यादा ख़राब है, तो देख सकते हैं आप लोग, देख लिए। यहाँ पर चांदनी भी लगी है और मैं भी उधर से। तो ऊपर ऊपर की पहले मैं उतार देती हूँ छपाई करके, उसके बाद नीचे में हम करेंगे। थोड़ा देर ही हम लिपाई करेंगे, उसके बाद मेरा तो काम फिर से हो जाता है होटल वाले। और ये दोपहर के टाइम थे, तो मैं होटल के काम निपटाने के बाद थोड़ा सा टाइम था, तो मैं सोची एक चूल्हा बना लेती हूँ। तो देखिए मैं कोयले की चूल्हा बना ली थी। उसके बाद फिर से लिपाई करनी है, तो मैं पानी लेने आई हूँ। तो देखिए अभी दोबारा इस पर लिपेंगे, एक बार तो लिप चुके हैं। तो इसमें हम फिर से मिट्टी लगा करके जहाँ जहाँ पर दरारें पड़ रहे हैं, जहाँ पर मिट्टी निकला था बहुत ज़्यादा, तो वहीं पर हम अभी छबाई करते जाएँगे दोबारा। तो एक दो बार में हो जाएगा, ऐसे एक ही बार में तो बराबर नहीं हो सकता है। तो हम एक दो बार छबाई करेंगे, उसके बाद पूरा बराबर हो जाएगा। फिर गोबर गोबर मिट्टी गोबर मिट्टी करके दो तीन बार लिपाई छबाई करनी होती है, उससे बराबर हो जाता है। फिर जिस टाइम अगर कलर करेंगे ना, उस टाइम लिपने के लिए बहुत सुंदर लगता है।
और जिस टाइम अगर कलर करेंगे उस टाइम गोबर से गोबराते जाएँगे मतलब पूरे दीवार को फिर से लिपते जाएँगे तो कलर भी कम लगता है और मेहनत भी कम लगती है। इसलिए अभी पूरा चिकना बनाने के बाद जिस दिन अगर कलर से लिपाया जाएगा उस दिन फिर से गोबर से लिप देंगे, फिर जल्दी जल्दी से हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं छापने लगी हूँ। अभी दोपहर के टाइम है, शाम भी होने वाले हैं तो जितना सकेंगे अभी उतना लिपाई कर देंगे, बाकी कल की, कल हो जाएगा। तो मैं पानी देते जाती हूँ, जब भी मैं लिपाई करती हूँ आप लोग देखते होंगे हम पानी मार मार के छबाई करते हैं। तो इससे क्या होता है कि जल्दी फटता नहीं है तो इसलिए हम पानी ज़्यादा देते हैं। और इधर की ना चांदनी छाबी हुई थी तो उतना ज़्यादा पानी नहीं दी थी, इसलिए इतना ज़्यादा दरारें पड़े हैं, नहीं तो नहीं पड़ते। जिधर मैं छाबी हूँ ना पानी दे दे करके उधर इतना ज़्यादा दरारें नहीं हुए हैं, क्योंकि इधर पानी नहीं देती थी वो, इसलिए यहाँ पर इतना ज़्यादा दरारें पड़ गए हैं। तो फिर हम अच्छे से पानी उनी दे करके छाप दिए। फिर ये देखिए शाम के टाइम है तो शाम की खाना सब्जी बन रही है तो मैं हाथ पैर धुआ ली थी, कपड़ा उपड़ा चेंज कर ली थी। उसके बाद मैं खाना पीना बनाने में लगी थी और खाना वाना खाने के बाद हम सोने आए हैं। तो रोशनी रोहिणी ये लोग बोल रहे थे नहीं खाएँगे, उसके बाद में खाना लेकर के आई थी इस रूम में तो खाने लगी। उसके बाद देखिए ये सुबह का टाइम है, तो सुबह के टाइम में यहाँ पर हम रात में चूल्हा जलाए थे कच्चा, जब आ, मतलब सुबह दोपहर के टाइम हम इसको बनाए थे और शाम के टाइम में ही हम जला दिए थे। तो ये जल गया था अच्छे से, क्योंकि इसमें हम डाले थे जो गोबर वाले बनाए होते हैं ना, कंडे बोलते हैं, फिर हम लोग गोईठा बोलते हैं वही, तो ही डाले थे। तो बस सेकाने के लिए जलाए थे, इसमें खाना वाना नहीं बनाए थे, हाथ पैर तपाने के लिए यहाँ पर आग सुलगाए थे। तो सुलगाए तो ये सूख भी गया है, इसको फिर से लिपाई कर देंगे। बस आज इसमें बिना लिपे हुए मैं यहाँ पर खाना बनाऊंगी। आज बच्चे बोल रहे हैं पास्ता बना दो, तो मैं सोची कोयला चूल्हा ही जला लेती हूँ और बाहर पर ही बनाने में अच्छा लगता है, इसलिए मैं ये पड़े थे लकड़ी तो इसको हम तोड़ रहे हैं बसला से। इसका जो छिलका है लकड़ी का, तो वही से हम अभी चूल्हा जलाएंगे कोयला वाला। तो अभी हम यहाँ पर डाल देते, राख को खाली कर दें, लिपाई नहीं कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि अभी हमको इसमें मिट्टी से फिर से लिपाई करनी है, क्योंकि पूरे चूल्हा में दरारें पड़ गए हैं, कच्चे चूल्हा में हम जलाए थे तो इसलिए ये फट गए हैं। तो अभी हम सारे काम निपटा लेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम लिपाई की काम भी करेंगे। तो पास्ता बना दे रहे हैं सुबह सुबह के टाइम में, बच्चे कल से ही बोल रहे हैं, कल रो, रोशनी जा कर के ख़रीद के लाई है और बोल रही कि बना दो माँ, बना दो माँ। तो कल तो काम से ही फुर्सत नहीं था, तो फिर मैं नहीं बना दी। आज सुबह के टाइम में नाश्ता भी हो जाएगा, फिर अभी थोड़े से टाइम भी रहती है, तो फिर हम बना दिए।
तो यहाँ पर हम बॉयल करने के लिए चढ़ा दिए थे कढ़ाई पर। सबसे पहले तो हम पानी गर्म अच्छे से होने दिए, उसके बाद हम डाल दिए थे। फिर थोड़ा सा तेल डाले थे तो चिपका नहीं। तो इसको हम अभी ठंडा होने के लिए एक इसमें हम पसरा दिए हैं ताकि ये ठंडा हो जाएगा, तब तक हम यहाँ पर सारे कुछ जुगाड़ कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं अभी कढ़ाई चढ़ा दी हूँ, यहाँ पर तेल डाल दिए हैं। और हम सोचे यहाँ पर जीरा देंगे तो जीरा भी नहीं था मतलब ख़त्म हो गया था मसाला वसाला। तो जो चीज़ था घर पर उसी से हम बना रहे हैं, कुछ अलग चीज़ नहीं डाल रहे हैं। गोभी वोभी कुछ नहीं था, शिमला मिर्च भी नहीं था और क्या क्या मतलब बीम है और प्याज है और कुछ नहीं था। ऐसे बच्चे सादा सादा ही खाना पसंद करते हैं। तो कुछ नहीं डाले थे, बस बीम और ये प्याज डाले थे और मिर्ची की फुरन। उसके बाद यहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी मसाला डाल देते हैं, जो है उसी को, और पास्ता मसाला लाए हैं उसको डालेंगे। तो अच्छा ही लगा था, सिंपल सी बनाए थे फिर भी। पास्ता बहुत दिनों के बाद बनी थी घर पर भी तो बच्चे भी बहुत पसंद किए थे, दोबारा ले ले करके खाए थे। तो यहाँ पर हम पास्ता मसाला डाले, फिर भूंज दिए कुछ देर तक, उसके बाद हम यहाँ पर पानी डाल दिए हैं और इसको भी कुछ देर तक भूंजेंगे, उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे पास्ता। तो पास्ता को कुछ देरी तक भूंजने के बाद हमारा पास्ता बन के तैयार हो गया। उसके बाद अभी हमको बनानी है रोटी। तो पहले ये लोगों को नाश्ता दे लेते हैं क्योंकि बच्चे कब से इंतज़ार कर रहे हैं। तो ये लोग बरस उरस करके कब से तैयार है कि कब बनेगा पास्ता। तो अभी हम सभी बच्चों के लिए, फिर उनके पापा भी बरस किए हैं तो उनके लिए भी देते हैं। ऐसे वो पसंद नहीं करते, लेकिन फिर भी हम ज़बरदस्ती दे रहे थे, फिर वो खाए भी नहीं। तो बच्चों के लिए हम बांट देते फिर से। तो यहाँ पर रोहन के लिए, रोहनी, रोशनी सभी के लिए। तो बाकी सूरज, चांदनी ये सब तो बरस नहीं किए हैं क्योंकि वो लोग भी अपने अपने काम पर है, तो बरस नहीं किए थे। और यहाँ पर हम सभी को देते हैं, मैं अभी नहीं खाती हूँ क्योंकि मुझे रोटी भी बनानी थी। तो देखिए कितना सुंदर लग रही है देखने में। तो पहले मैं रोटी बना लूँगी, उसके बाद ही खाना पीना खाऊँगी। तो यहाँ पर मैं रोटी बनाने लगी हूँ। तो रोहन के पापा बोल रहे थे मेरे लिए तेल वाला रोटी बना देना, तीन कोन वाला। तो मैं तीन कोन वाला रोटी बना दी थोड़ी सी। फिर खाना भी है, आलू लौकी की सब्जी है रात वाली, तो अभी सब्जी नहीं बनाए हैं, रोटी रोटी के साथ में खाने के लिए हो जाएगा। तो अभी हम सब्जी नहीं बनाएंगे, बाद में बनाएंगे। तो पहले रोटी बना लेते हैं। तो तीन कोन वाली तेल वाला रोटी रोहन के पापा के लिए बना दिए हैं और हमारे लिए ये सिंपल सी रोटी बनाते हैं क्योंकि तेल वाला रोटी सभी पसंद नहीं करते हैं, कभी-कभी खा लेते हैं, वैसे बात नहीं है। तो यहाँ पर हम सादा सो सादा सादा वाला रोटी बना रहे हैं। रोहन को भी रोटी खाना बहुत पसंद है। तो हम यहाँ पर ज़्यादा आँच हो रहा था तो हम उतार लेते हैं ताई को, उसके बाद हम उसमें सेकते हैं। तभी दिन के मतलब ढेर टाइम हो गया है, धूप भी बहुत अच्छी निकली हुई है और सुबह सुबह में धूप की सभी को ज़रूरत होती है, आजकल ठंड लगती है तो वैसे धूप बहुत अच्छा है आज। यहाँ पर बच्चे देखिए कैसे बैठे हैं, बोल रहे हैं रोटी जल्दी बनाओ माँ, जल्दी देना। तो इस तरह से आज का वीडियो था। चलिए कैसा लगा बताइए।